Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. Friends, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे oral thrush के बारे में। oral thrush मतलब आपके मुंह का पकना, मुंह का आना या मुंह सड़ना, बहुत सारे टर्म्स में लोकली इसको जाना जाता है। मेडिकल की अगर हम बात करें तो मेडिकल लैंग्वेज में इसको oral candidiasis बोला जाता है। oral candidiasis, ओरल का मतलब होता है माउथ से रिलेटेड, candidiasis का मतलब होता है ये एक फंगस के कारण होता है जिसका नाम होता है कैंडिडा एल्बिकेंस। एल्बिकेंस मतलब वाइट। तो जो कैंडिडा एल्बिकेंस होता है, अगर इसका इन्फेक्शन होता है, आपके माउथ को अफेक्ट करता है, तब वहाँ पर वाइट कलर के पैचेस बनाता है। तो that is why जो कैंडिडा एल्बिकेंस होता है ये वाइट कलर के पैचेस के लिए जाना जाता है। जो कैंडिडा एल्बिकेंस होता है एक पैथोजेनिक फंगस होता है या एक अपॉर्चुनिस्टिक पैथोजन होता है, जिसको जब तक मौका नहीं मिला है तब तक हमारे शरीर में शांति से पड़ा रहता है और जैसे ही उसको मौका मिलता है ये बीमारियां पैदा कर देता है। यूजुअली हमारी बॉडी में आ, कुछ पार्ट्स में, यानी हमारे माउथ में, वजाइनल एरियाज़ में या गट में ये फंगस थोड़ी सी मात्रा में पाया जाता है और हमारी जो इम्यूनिटी होती है या हमारे कुछ जो बैक्टीरियाज होते हैं इसको दबा करके रखते हैं, ये अपना कोई काम नहीं कर पाता है। लेकिन जैसे ही हमारी इम्यूनिटी थोड़ी सी डाउन हुई या हमारे शरीर में किसी तरह की बीमारी लगी तो ये एक्टिव हो जाते हैं, इनकी ओवर ग्रोथ शुरू हो जाती है और हमारे ये कंडीशन जो oral candidiasis की होती है उसको कॉज कर देते हैं। तो जिन लोगों को बहुत ज़्यादा इम्यूनिटी की प्रॉब्लम होती है, जैसे बुज़ुर्ग होते हैं जिनके अंदर इम्यूनिटी कम हो जाती है धीरे धीरे करके, या छोटे बच्चे जिनके अंदर इम्यूनिटी अभी पूरी तरह से डेवलप नहीं हुई है, उनके अंदर oral candidiasis ज़्यादा देखा जाता है। या उन लोगों के अंदर भी oral candidiasis ज़्यादा होता है जिनका कोई स्टेरॉइड का ट्रीटमेंट चल रहा हो, जो डायबिटिक हो, जिनका डायबिटीज़ अंडर कंट्रोल नहीं हो, या ऐसे लोग जो किसी दूसरी बीमारी से ग्रसित होते हैं उनके अंदर, या कैंसर, एड्स, इस तरह की जो बीमारियां होती हैं जिसके अंदर इम्यूनिटी कम हो जाती है, उनके अंदर भी फ्रीक्वेंटली oral candidiasis देखा जाता है। इसके अलावा अगर हम बच्चों की बात करें तो बच्चों के अंदर जो हाइजीन की अगर कमी होती है, अच्छे से ब्रश नहीं कर रहे हैं बच्चे, अच्छे से क्लीन नहीं कर रहे हैं, टंग क्लीन नहीं कर रहे हैं, या जिन बच्चों के ब्रेसेस लगे होते हैं वो अच्छे से दांत को क्लीन नहीं कर पाते, उनके अंदर भी फ्रीक्वेंटली देखा जाता है। oral candidiasis उनके अंदर भी होता है जो लोग डेंचर यूज़ करते हैं या आर्टिफिशियल टीथ यूज़ करते हैं, उनके अंदर भी oral candidiasis होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो oral candidiasis के अगर हम सिम्टम्स की बात करें तो सिम्टम्स में आपके माउथ से बैड स्मेल आ सकती है। अगर आप ओरल एग्जामिनेशन करेंगे, टंग को देखेंगे तो टंग के ऊपर वाइट कलर का परत सा पड़ा हुआ रहता है जिसको निकाल पाना बहुत मुश्किल होता है। या कई बार बहुत ज़्यादा बैड स्मेल आती है, टेस्ट अच्छा नहीं आता, माउथ से ज़्यादा सलाइवेशन होती है और बैड ब्रेथ, उसके सांस में भी बदबू आती है oral candidiasis के केसेस में। जैसे जैसे फंगस का जो रेट ऑफ रिप्रोडक्शन होता है वो बढ़ता चला जाता है, सिम्टम्स और ज़्यादा बढ़ते चले जाते हैं। और कई बार ऐसा होता है कि जो oral candidiasis का ट्रीटमेंट अगर नहीं लिया गया तो ये आपके फूड पाइप में भी इसका इन्फेक्शन जा सकता है। तो जो oral candidiasis होता है इसके सिम्टम्स में ये आपको पेन हो सकता है, क्रैक्स हो सकते हैं, यहाँ पे परत उतर सकती है, ब्लीडिंग हो सकती है, खाने पीने में तकलीफ हो सकती है, ये सारे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। oral candidiasis का अगर हम ओरल एग्जामिनेशन की बात करें तो जब हम पेशेंट का माउथ ओपन करके देखते हैं तो बहुत सारे और सिमिलर कंडीशंस होती हैं जिससे oral candidiasis मिलता जुलता है। जैसे अगर आपको समझ में नहीं आ रहा हो कि आपको oral candidiasis है या ल्यूकोप्लेकिया है या आपको ओरल लाइकन प्लेनस है, तो उसके लिए थोड़ा सा डिफ्रेंशिएशन मैं बता देना चाहूँगी, क्योंकि ओरल लाइकन प्लेनस जो होता है उसके अंदर पैचेस दूर दूर तक होंगे, मोस्टली वो चीक्स पर होते हैं। ल्यूकोप्लेकिया में मोस्टली वो टंग पर होते हैं, लेकिन जो पैचेस होते हैं बहुत ही डिमार्केटेड होते हैं, छोटे होते हैं और एक या दो पैचेस होते हैं। लेकिन ये जो candidiasis होता है इसमें पूरी की पूरी टंग के ऊपर वाइट परत होती है, जैसे लगता है कि कोई फर लाइक, जैसे कॉटन का कोई जो एक लेयर पूरी हो, होती है वो बिछी हुई है। तो इस तरह से ओरल जो candidiasis होता है इसका ग्रोथ होता है। अगर हम बात करें इसके ट्रीटमेंट की तो उसके ट्रीटमेंट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि सेल्फ मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी है। आ, बच्चों को पूरी तरह से हाइजीन सिखाना, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी उतनी अच्छे से डेवलप नहीं हुई है। अगर एक बार उनको ये फंगल इन्फेक्शन हो गया तो बहुत मुश्किल होता है कि वो उसको जल्दी से जा पाए, क्योंकि वो फाइट करने के लिए उनके पास इम्यूनिटी नहीं होती है। साथ में उनको ज़रूरी है कि उनको हाइजीन सिखाना, प्रॉपर ब्रशिंग कराना, प्रॉपर टंग की क्लीनिंग कराना और साथ में गार्गलिंग कराना भी बहुत ज़रूरी होता है। छोटे बच्चे जो दूध पीछे पीते बच्चे होते हैं उनके अंदर भी ज़्यादा चांसेस होते हैं oral candidiasis के, तो उनको भी हर बार मिल्क पिलाने के बाद उनकी टंग क्लीन करना बहुत ज़रूरी होता है। बड़ों की अगर बात करें, बुज़ुर्गों की अगर बात करें, तो अगर वो डेंचर यूज़ करते हैं तो प्रॉपरली उसको क्लीन करके यूज़ करें। विटामिन सी ज़रूर लें क्योंकि वो हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है। अब विटामिन सी के लिए ज़रूरी नहीं है कि आप कोई सप्लीमेंट्स ही लें, घर में ही अवेलेबल जो नींबू है, नींबू पानी है या फ्रूट्स जो होते हैं, खट्टे फल जो होते हैं, वहाँ से आप विटामिन सी पा सकते हैं। तो रोज़ एक विटामिन सी के लिए आप एक ग्लास नींबू पानी पी सकते हैं, उससे भी आपकी इम्यूनिटी अपलिफ्ट होती है। अगर हम बात करें होम्योपैथिक मेडिसिन्स की, तो होम्योपैथी में बहुत सारी इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन्स हैं, एक से बढ़कर एक दवाइयाँ हैं जो oral candidiasis के लिए बिल्कुल इमीडिएट रिजल्ट्स देती हैं। सबसे पहली दवा और सबसे ज़्यादा यूज़ करने वाली जो दवा होती है वो होती है बोरेक्स। बोरेक्स के अंदर जो बच्चा होता है या जिसको भी परेशानी होती है, मोस्टली बच्चों में देखी जाती है candidiasis, तो इसलिए बच्चे को रेफर कर रही हूँ मैं। तो जो बच्चा होता है उसको माउथ में हमेशा हीट महसूस होती है। जब बच्चा माँ का दूध पीता है तो उस समय भी उसको बहुत ज़्यादा हीट महसूस होती है। जो हीट होती है उतनी ज़्यादा होती है कि बच्चा दूध पीने से मना कर देता है, तो उसको बार बार उलझन होती है और टंग में एक बिटर टेस्ट सा उसको महसूस होता है, माउथ में एक बिटर टेस्ट सा महसूस होता है। तो ऐसे केसेस में बोरेक्स दिया जाता है। तो नंबर एक दवा जो किसी भी केस में oral candidiasis में दिया जाता है, और साथ के साथ बोरेक्स सिर्फ candidiasis के केस में नहीं, माउथ अल्सर के केस में, मुंह के छालों के केस में भी दिया जाता है। तो बोरेक्स एक नंबर वन दवा है जो ऐसे केस में दिया जा सकता है। इसकी पोटेंसी आप थर्टी पोटेंसी से स्टार्ट करें।
अगली दवा जो दी जाता है वो है मर्क सोल, जिसका पूरा नाम होता है मर्क सोल्यूबिलस। ये जो दवा होती है एक मेटल किंगडम से आने वाली दवा है, जिसका जो सिम्टम होता है, किस सिम्टम पर आपको चूज़ करना है कि माउथ के अंदर हमेशा सलाइवा बनता रहता हो, जो बच्चा है उसको हमेशा सलाइवेशन होती रहती हो, सोते समय भी उसकी लार निकल जाती हो, बच्चे के माउथ से बहुत ज़्यादा फाउल स्मेल अगर आती हो, तो इस कंडीशन में अगर candidiasis उसको रहता है और साथ में मेटालिक टेस्ट लगता हो तो ऐसे केस में इसको दिया जा सकता है। ऐसा पेशेंट ऐसा बताते हैं कि मुंह के अंदर से कुछ मेटल मेटल सा महसूस होता है और साथ में स्पिटिंग बार बार करनी पड़ती रहती है, तो ऐसे केस में मर्क सोल दिया जाता है। मर्क सोल की पोटेंसी भी थर्टी रहेगी। अगली दवा जो ऐसे केसेस में बहुत उपयोगी होती है वह है नक्स मॉशेटा। नक्स मॉशेटा के अंदर जो हमने मर्क सोल में डिस्कस किया बिल्कुल उसका अपोजिट होता है। इसमें सलाइवा बिल्कुल नहीं बनता है, जो टंग होती है वो अपर फ्लोर को चिपक जाती है। पेशेंट को ऐसा लगता है कि जो टंग है उसको प्रॉपर जो मूव करने के लिए भी सलाइवा नहीं है। बच्चा जब सो के उठता है तो उसके सारे दांतों के निशान टंग पे रहते हैं, क्योंकि ड्राइनेस इतनी ज़्यादा टंग पे रहती है, और साथ में उसको लगता है कि कॉटन जैसा सलाइवा निकलता है। जब वो स्पिट आउट करता है तो इतना कम फ्लूइड होता है उसके माउथ में कि कॉटन जैसा सलाइवा उसका निकलता है। बहुत ज़्यादा ड्राइनेस के साथ अगर oral candidiasis की प्रॉब्लम रहती है, बच्चे का अगर हम ओरल एग्जामिनेशन करते हैं तो वाइट कलर की पूरी परत वहाँ पर दिखती है, जैसे कॉटन बिछा हुआ लगता है, तो ऐसे केस में नक्स मॉस्टेटा काम आती है। नक्स मॉस्टेटा को आप थर्टी पोटेंसी में दे सकते हैं। जो अगली दवा है वो है नेट्रीम्यूर। नेट्रीम्यूर दिया जाता है अगर oral candidiasis के साथ बहुत ज़्यादा बर्निंग हो रही है, बच्चे को कुछ भी खाने पीने में तकलीफ हो रही है, कुछ निगल पाने में, इवन लिक्विड्स भी ले पाने में दिक्कत हो रही है अगर, तो वहाँ पर नेट्रीम्यूर दे सकते हैं। इसके अलावा एक दवा है जो आप ले सकते हैं उसको गार्गलिंग करने के लिए, वो है कैलेंडुला। कैलेंडुला को एक एंटीसेप्टिक, एक एंटीबैक्टीरियल, एक एंटी माइक्रोबियल लिक्विड की तरह यूज़ किया जा सकता है। थोड़े से पानी में कैलेंडुला के मदर टिंचर को लेकर कुल्ला किया जा सकता है, गार्गल किया जा सकता है और हफ्ते दस दिन तक अगर करते हैं तो जो फिर से जो ग्रोथ हो रही है जो उस फंगस की, वो उसमें स्टॉपेज होता है और धीरे धीरे करके जो ऑलरेडी ग्रो कर चुके होते हैं वो कम होते हैं। तो these are the few medicine. लेकिन ट्रीटमेंट स्टार्ट करने से पहले ये जानना ज़रूरी है कि आपको oral candidiasis ही है या दूसरी जो तकलीफ़ें जो बिल्कुल सिमिलर है, लाइकन प्लेनस है या ल्यूकोप्लेकिया है या कोई भी दूसरी परेशानी है, स्पेशली बुजुर्गों के केस में ये डायग्नोसिस करना बहुत ज़रूरी है। बच्चों के केस में मोस्टली जो प्रॉब्लम्स होती है oral thrush ही होता है, लेकिन अगर बड़े को ये प्रॉब्लम है तो ये डायग्नोसिस करना, ये डिफ्रेंशिएट करना बहुत ज़रूरी होता है कि प्रॉब्लम एग्जैक्टली क्या है। तो फ्रेंड्स, ये सारे टिप्स यूज़ करके और ये सारी दवाइयाँ यूज़ करके I hope you can get rid of this condition oral candidiasis. तो फ्रेंड्स, I hope कि ये इन्फॉर्मेशन इस टॉपिक ऊपर आपको पसंद आई होगी। अगर आप मुझसे कंसल्टेशन बुक करना चाहते हैं तो आप क्लिनिक के WhatsApp number seven zero one seven double nine one nine four zero पर व्हाट्सएप करके अपना स्लॉट बुक कर सकते हैं। अगर आप अपनी बीमारी से संबंधित मुझसे बात करना चाहते हैं तो कॉल मी फॉर ऐप का यूज़ कर सकते हैं, जिसकी बाकी की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। Wishing you very good health. Thanks for watching.